Hello everyone, कैसे हो आप लोग? I hope you are doing very well. मैं हूं जोशिका from LearnoHub, the free learning platform जहां पर आप पढ़ सकते हो physics, chemistry, biology, maths absolutely for free at LearnoHub.com। तो बच्चों आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं एक नया चैप्टर क्लास ट्वेल्थ के NCERT सॉल्यूशन सीरीज में, जिसका नाम है न्यूक्लियाई। ठीक है, आज हम डिस्कस करेंगे फ्रॉम 13.1 टू 13.13। इसके पहले आपको क्या करना है, जल्दी से जाके ना प्लेलिस्ट में देखना है और यहाँ पर one shot video of nuclei आपको दिख जाएगा, आपको देख लेना है और मेरे साथ साथ अपनी NCERT सॉल्यूशंस की प्रैक्टिस करोगे ना तो सारे कंसेप्ट, सारे न्यूमेरिकल्स होने वाले हैं क्रिस्टल एंड क्लियर। तो जल्दी से रेडी हो जाइए और मेरे साथ साथ अपने सॉल्यूशंस की प्रैक्टिस करते हैं। Get set ready. तो बच्चों आज की सीरीज को स्टार्ट करने से पहले हमको देखने पड़ेंगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स या फिर आप कह सकते हो कुछ इंपॉर्टेंट डेटा जो कि हमारे इस एक्सरसाइज को सॉल्व करने में काफ़ी यूजफुल होने वाले हैं, जिसमें आप देखोगे कुछ चीज़ें आपको पता है, कुछ चीज़ें आपको नहीं पता होंगी। लाइक आपको पता क्या है, आप कहोगे हम ये जानते हैं इलेक्ट्रॉन का चार्ज क्या होता है, 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. आप कहोगे मुझे तो ये भी पता है कि one upon four pi epsilon क्या होता है, बिल्कुल पता होगा, that is nine into ten to the power nine newton metre square per coulomb square. Then आप ना यहाँ पर वन एम ई वी भी निकाल लोगे, कैसे? तो हम सभी जानते हैं इसको क्या बोलते हैं, वन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, तो इसकी वैल्यू होती है 1.6 into ten to the power minus thirteen joule. कैसे आई होगी? इंटू कर दिया होगा mega, that is ten to the power six का मल्टीप्लाई करोगे आपको ये मिल जाएगा। बिल्कुल सही है ma'am. One year is equal to how many seconds, this is very important. ये आपको शायद से नहीं पता हो, कुछ लोगों को पता होगा, कुछ को नहीं, नहीं पता है तो देख लो, पता है तो रिकॉल कर लो, है ना। तो one year is equal to 3.154 into ten to the power seven seconds. फिर आपके पास mass of hydrogen atom is given to you, that is 1.007825 U। ठीक है, फिर आपके पास मास ऑफ फोर एच ई टू का, मतलब ये टू एच ई फोर का आपको दिया गया है, that is 4.002603 U. Then आपके पास एन क्या होता है, that is 6.023 into ten to the power 23 per mole, that is Avogadro number. K is what? That was, that is Boltzmann constant, that is 1.381 into 10 to the power minus 23 joule per Kelvin. Then 1 U कितना होता है, 931.5 MEV upon C square, and Mn is 1.008665 U and electron का है 0.00548 U.
Okay, तो ये सारे हमारे हैं इंपॉर्टेंट डेटा जो कि हमारे आने वाली एक्सरसाइज में यूज होने वाले हैं। पढ़ लिया आपने, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो या फिर अपनी नोटबुक में नोट भी कर सकते हो, जैसा आपको कंफर्टेबल लगे। तो बच्चों आज के सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है जिसमें बोला गया है two stable isotopes of lithium 3 lithium 6 और 7 lithium 7 have respective abundances of 7.5% and 92.5%. These isotopes have masses 6.01512 U and 7.016 triple double zero U respectively. Find the atomic mass of lithium. अभी मैं इसका बी पार्ट नहीं पढ़ती हूँ, सिर्फ ए पार्ट को ही पढ़ के सारी चीज़ों को हम लिख लेते हैं। सबसे पहले तो मुझे ये बताओ कि what do you mean by an isotope, क्या होता है भाई? पढ़ा है कि नहीं Chemistry में? पढ़ा होगा ना। That is same isotopes क्या होते हैं हमारे? Same atomic number but different mass number. और आप कह सकते हो इसको equal number of protons but different number of neutrons. Okay, तो ये मतलब होता है आइसोटोप्स का। यहाँ पर भी अगर आप देखोगे ना तो लिथियम के आपको आइसोटोप ही दिए हैं। देखो यहाँ पर ये आपका एटॉमिक नंबर सेम है बट ये मास नंबर जो है वो डिफरेंट है। ठीक है, तो अब मैं यहाँ पर लिखूंगी अपना गिवन पोर्शन फॉर ए। तो गिवन में है आपके पास टू स्टेबल आइसोटोप्स लिख दिया है मैंने। फिर मैं यहाँ पर लिखूंगी abundances of lithium 3 lithium 6 is equal to 7.5% and abundances of 3 lithium 7 is equal to 92.5%। ओके, आप इसको बोल दो N1, ये होता है N2, ठीक। फिर आपके पास क्या गिवन है, ये जो आइसोटोप्स दिए गए हैं इनके मास भी गिवन है, तो आपके पास M1 क्या हो जाएगा, that means mass of 3 lithium 6 is 6.01512 U and M2 मान लेते हैं हम mass of 3 lithium 7 is 7.01600 U. Okay, आपको क्या कैलकुलेट करना है, atomic mass of lithium. Okay ma'am, इसका हमारे पास एक डायरेक्ट फॉर्मूला दिया गया है NCERT में, क्या है वो फॉर्मूला, इसको आप बोलोगे एटॉमिक मास को M, that is M one N one M one N one plus M two N two upon N one plus N two. यहाँ पर क्या होगा, जो भी आपको आइसोटोप्स दिए हैं उनका मास एंड उनकी एबंडेंस को हम मल्टीप्लाई करके ऐड करेंगे और डिवाइड किससे करेंगे, दोनों एबंडेंसेस को ऐड करके, ठीक। ओके मैम, एम वन की वैल्यू आपके पास है क्या है, 6.01512 मल्टीप्लाई एन वन जो है आपका 7.5 प्लस एम टू है आपका 7.01600 multiply N two which is 92.5 upon 7.5 plus 92.5। Okay, अब कर लो जल्दी से इसको सॉल्व। जैसे आप सॉल्व करोगे, मैथमेटिकल कैलकुलेशन करोगे, आपको आंसर मिल जाएगा 6.940934 you. Okay, तो यहाँ पर आपके ए पार्ट में आपको जो कैलकुलेट करना that is atomic mass of lithium, वो आपने निकाल लिया है 6.940934 यू. इसका मतलब जो पूरा क्वेश्चन का ए पार्ट है वो सॉल्व हो गया है। अब हमें देखना पड़ेगा इसका बी पार्ट। तो बच्चों इसके बी पार्ट में क्या पूछा गया है, बी पार्ट में बोला है कि बोरोन जो है उसके पास दो स्टेबल आइसोटोप्स हैं। अब आइसोटोप्स क्या होते हैं वो आपको पहले ही बता चुकी हूँ, कौन कौन से हैं, फाइव टेन बी और, अ, फाइव इलेवन बी, ठीक है। Their respective masses are 10.01294 U and 11.00931 U and the atomic mass of boron is given to you that is 10.811 U. आपको यहाँ पर एबंडेंसेस निकालनी है फाइव टेन बी की और फाइव इलेवन बी की, ठीक है।
समझ गए? यहाँ पर ए पार्ट में क्या था, जस्ट इसका कुछ उल्टा था, that is वहां पर आपको कैलकुलेट क्या करना था, एबंडेंस आपको दिया गया था, कैलकुलेट करना था आपको एटॉमिक मास ऑफ लिथियम। मतलब यहाँ पे फॉर्मूला तो सेम ही रहने वाला है क्योंकि सिर्फ निकालने की वैल्यूज चेंज हो गई है, लेकिन फॉर्मूले और आपको गिवन चीज़ें काफ़ी कुछ सिमिलर टाइप की हैं। तो मैं लिख लेती हूँ यहाँ पर इसका बी पार्ट का गिवन पोर्शन। गिवन में है दो isotope, that is five ten B and eleven और फाइव इलेवन बी, ठीक है। अब इनके मासेस आपको गिवन है, तो आप मान लो इसका mass M one which is given to you ten point zero one two nine four U, and what is the mass of this one, that is eleven point zero zero nine three one U. फिर आपको क्या गिवन है, एटॉमिक मास गिवन है बोरोन का, जिसको हम मान लेते हैं M is equal to ten point eight one one U, ठीक है। अब यहाँ पर कैलकुलेट करना है एबंडेंसेस ऑफ फाइव टेन बी और फाइव इलेवन बी। तो यहाँ पर किस तरीके से करेंगे, क्या करें, तो हम यहाँ पर मान लेते हैं let the abundances of five ten B is equal to X percent. हमने एक्स परसेंट मान लिया। अब मुझे बताओ उसमें अगर हमने ये वाला एक्स माना है तो वो कितना हो जाएगा, जो पूरा है उसमें से इतना माइनस, पूरा मान लेते हैं हंड्रेड, तो हंड्रेड माइनस एक्स परसेंट, ठीक है। Let abundances of five eleven B is equal to hundred minus X percent, ठीक है। फॉर्मूला कौन सा यूज होगा, बिल्कुल सही है, जो एटॉमिक मास का फॉर्मूला हमने ए पार्ट में करा वही यूज होगा। सिर्फ यहाँ पर अब अंतर क्या हो जाएगा कि हमारा जो एन वन था वो अब है एक्स परसेंट, जो एन टू था वो हो गया है हंड्रेड माइनस एक्स परसेंट, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ये एम दिया है, ये आपको एन वन एन टू में जो ये एक्स की वैल्यू है वही आपको कैलकुलेट करनी है, ठीक है। तो सारी वैल्यूज को रखते हैं तो ये होने वाला है एम वन कितना है आपका ten point zero one two nine four multiply X plus M two कितना है eleven point zero zero nine three one multiply hundred minus X upon X plus hundred minus X, that means ये हो गया कैंसिल। तो यहाँ पर अब आपकी इक्वेशन बनेगी m is equal to ten point zero one two nine four x plus 11.00931 multiply 10 minus 11.00931x upon 100। M कितना है वो भी रख दो, तो M है आपका 10.811। ठीक है, अब इन सबको सॉल्व करोगे तो आंसर आपको क्या मिलने वाला है, तो आपका x इक्वल टू आ जाएगा 19.821 अपॉन 0.99637। अब आप फाइंड कर लो तो आपका x आपका आने वाला है 19.89%। तो इसका मतलब abundances of 510B is this. अब आपको निकाला किसका है, 511B का, तो वो कितना आपने अज्यूम किया है 100 minus x, that is 100 minus 19.89, जितना आएगा उसका परसेंट कितना आ रहा है, ये आएगा आपका 80.11%। तो आप लिख दोगे hence the abundances of 510B is 19.89% and 511B is 80.11%। इसका मतलब प्रॉपर जो है ना आपका क्वेश्चन नंबर 1 वो सॉल्व हो गया है। सिंपल था, डायरेक्ट फॉर्मूले आपको दिए गए हैं तो कोई भी ऐसा लॉजिक को इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ फॉर्मूला पता होना चाहिए, क्या दिया ये पता होना चाहिए, आपका आपका आंसर निकल आएगा। चलो देखते हैं इसका सेकंड पार्ट। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जिसका नंबर है 13.2, जिसमें पूछा गया है the three stable isotopes of neon is given, that is 10 20 neon, 21 10 neon और 22 10 neon have respective abundance of 90.51% और 0.27% और 9.22% and atomic mass of the these three isotopes are given to you, that is 19.99 U, 20.99 U और 21.99 U. Obtain the average atomic mass of neon. ठीक है, यहाँ पर भी ये जो क्वेश्चन है ना, अगर वन क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व कर लिया है ना तो ये वाला क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। गिवन क्या है आपके पास, तो आप लिखोगे पहले हमारे पास गिवन है एबंडेंस ऑफ 20 नियॉन 10, कितना दिया गया है 90.51%, आप इसको मान लो एन वन। ओके, अब इसी का आपको एटॉमिक मास भी दिया गया है, कहा गया है एटॉमिक मास ऑफ 3 आइसोटोप, तो आप लिखोगे एटॉमिक मास ऑफ 10 neon 20 is equal to 19.99 U, आप इसको मान लोगे एम वन, ठीक है। इसी तरीके से आपके पास एन टू गिवन है, एन टू कितना दिया गया है 0.27% एंड इस 10 नियॉन 21 का एटॉमिक मास है आपका 20.99 यू। फिर आपके पास गिवन है N three 9.22% and N three given है 21.99 यू। आपको यहाँ पर कैलकुलेट करना है average atomic mass of neon, जिसको आप क्या लिखोगे एम। अभी फॉर्मूला पढ़ा है थोड़ी देर पहले दो आइसोटोप्स का, यहाँ पर बात हो रही है थ्री स्टेबल आइसोटोप्स का, तो यहाँ पर फॉर्मूले में होने वाला है मॉडिफिकेशन बहुत छोटा, that is M one N one plus M two N two plus M three N three upon N one plus N two plus N three, ठीक है। अब अगर यहाँ पे फोर स्टेबल आइसोटोप्स होते तो भी यहाँ पर एम फोर एन फोर हो जाता है ना। I think आप समझ गए। M इक्वल टू होने वाला है, एम वन की वैल्यू रखो तो एम वन आपका आएगा यहाँ पर 19.99 मल्टीप्लाई 90.51 प्लस 20.99 मल्टीप्लाई 0.27 प्लस 21.99 मल्टीप्लाई 9.22 अपॉन 90.51% वाला, फिर आ जाएगा 0.27 प्लस 9.22। सॉल्व करोगे आंसर मिलेगा, तो ये आएगा सॉल्व करने से 20.1771 यू। तो आपका क्या कैलकुलेट कर लिया आपने, आपने निकाल लिया average atomic mass of neon. तो ये क्वेश्चन तो बहुत ही सिंपल था, तुरंत हो गया होगा। तो चलो चलते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है थर्ड क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है obtain the binding energy in mega electron volt of a nitrogen nucleus 7 and 14 given mass of 7 and 14 is 14.00307 U। अब इसमें तो सिर्फ मास दिया गया है, किस तरीके से आप बाइंडिंग एनर्जी निकालोगे, मतलब ये फर्स्ट और सेकंड जो क्वेश्चन इतने सिंपल थे उसके जितना सिंपल तो नहीं होने वाला है, बिल्कुल नहीं होने वाला है। तो यहाँ पर क्या करोगे आप, लिखोगे यहाँ पर पहले गिवन, तो गिवन में लिखोगे that mass of किसका है seven and fourteen is fourteen point zero zero three zero seven U, and आपको कैलकुलेट करना है binding energy which is denoted by E B. ठीक है मैम, अब मुझे ये बताओ किसी भी आइटम में अगर हम बात करते हैं उसके रिप्रेजेंटेशन की तो क्या होता है, इस तरीके का रिप्रेजेंटेशन होता है, है ना, जहां पर ये जो आपका Z होता है ये क्या होता है, एटॉमिक नंबर होता है, और आप कह सकते हो ये होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स। ठीक है, अगर ए की बात करें तो ए क्या होता है हमारा मास नंबर। अब अगर यहाँ पर बात करें अपन नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स की तो वो क्या हो जाते हैं, तो आप कहते हो मैम यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं ए माइनस जेड से। ठीक है, अब यहाँ पर इस वाले आइटम के लिए आपके नंबर ऑफ प्रोटॉन्स क्या हो जाएंगे, seven, and number of neutrons क्या हो जाएंगे, तो fourteen minus seven, that is seven neutrons. Okay, यहां तक बात आ गई समझ में। अब स्टार्टिंग में हमने क्या पढ़ा था, हमने एक पढ़ी थी इंपॉर्टेंट टेबल, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स या इंपॉर्टेंट डेटा कह सकते हो आप, जहां पर आपने देखा था कि mass of proton is given to you and mass of neutron is given to you in that chart. था कि नहीं? बिल्कुल था। फिर से देख लो एक बार जाके। तो देख लिया आप लोगों ने क्या है, mass of proton is one point zero zero seven eight two five U and mass of neutron is one point zero zero eight six six five U. ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ तक। तो इतना हमको गिवन था। अब अगर बाइंडिंग एनर्जी निकालनी है, मतलब ये अगर निकालना है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, डेल्टा एम और सी स्क्वायर। अब यहाँ पर आपको डेल्टा एम मालूम है? नहीं मालूम है, लेकिन डेल्टा एम होता क्या है, तो आप बोलोगे डेल्टा एम होता है हमारा मास डिफेक्ट। ठीक है, ये भी बात हो गई क्लियर। अब इसको निकालते कैसे हैं उसका भी फॉर्मूला होगा। तो मैंने फॉर्मूला लिख दिया, क्या लिखा, Z M P plus A minus Z M N minus M, where M is this one. Z आप निकाल ही चुके हो, that is number of protons seven. ठीक है, मास ऑफ प्रोटॉन मल्टीप्लाई कर दो one point zero zero seven eight two five plus A minus Z आपने निकाला था seven, mass of neutron is one point zero zero eight six 65, ठीक है। एंड आप क्या माइनस करोगे, पूरा atomic mass of this nitrogen nucleus, तो ये आपका दिया गया है 14.00307। कैलकुलेट करोगे तो आपको मिलेगा ये। अब आपने यहाँ पर डेल्टा एम निकाल के लिख दिया 0.11236 यू, ठीक है। अब अगर इसको मैंने यू में छोड़ दिया पर मुझे एनर्जी किस में चाहिए, तो आपको दिखेगी वो, आपको चाहिए वो मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, ठीक है। और आपका बाइंडिंग एनर्जी का फॉर्मूला भी डेल्टा एम सी स्क्वायर है, मतलब कहीं ना कहीं हमारे पास एक रिलेशन होना चाहिए वन you और एम ई वी का, है क्या? तो आप कहोगे बिल्कुल है मैम, हमने स्टार्टिंग में देखा हुआ है, तो उसको देख लेते हैं। तो आप जानते हो कि वन you जो है वो आपका होता है 931.5 mega electron volt upon C square, ठीक है। अब यहाँ से अगर मैं आपको कहूँ कि आप इसको इस फॉर्मेट में लिख दो तो लिख सकते हैं ना, तो आप कहोगे ये हो जाएगा 0.11236 मल्टीप्लाई 931.5 M E V upon C square. क्या मुझे डेल्टा एम मिलने से मेरा आपका बाइंडिंग एनर्जी निकल आएगी? तो बिल्कुल निकल आएगी। मैंने आपको यहाँ पर फॉर्मूला ऑलरेडी लिखा हुआ है, that is E B is equal to delta M C square. और ये क्या होता है हमारा रेस्ट मास एनर्जी होती है, डेल्टा एम सी स्क्वायर। तो यहाँ पर डेल्टा एम है 0.11236 multiply 931.5 mega electron volt upon C square. आपको मल्टीप्लाई भी किससे करना है, सी स्क्वायर से। ये तो हो गए कैंसिल आउट। आप मल्टीप्लाई कर लो, आपको आंसर मिलेगा in terms of mega electron volt. तो बच्चों आपने जैसे ही मल्टीप्लाई करोगे ना इनका, तो आपको आंसर मिलेगा आपका बाइंडिंग एनर्जी का, that is 104.66334 mega electron volt. मतलब इस क्वेश्चन का टारगेट क्या था, बाइंडिंग एनर्जी फाइंड करनी थी। किस टर्म्स में करनी थी, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के टर्म्स में करनी थी। तो आपने कर लिया है, इसका मतलब इस क्वेश्चन को लॉक करते हैं और मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर है हमारा फोर्थ क्वेश्चन, जिसमें आपको बोला है कि आपको बाइंडिंग एनर्जी कैलकुलेट करनी है, that is E B, किसके लिए, न्यूक्लियाई के लिए 26 आयरन 56 एंड 83 बिस्मथ 209, किस यूनिट में निकालनी है, एम ई वी में निकालनी है, that was mega electron volt के लिए। एंड आपको मास गिवन है आइटम का, किसका, आयरन के आइटम का मास गिवन है 55.934939 you, and mass of आपको बिस्मथ दिया है 209 83 is equal to 208.980388 U, ठीक है। इतनी चीजें आपको गिवन है। अब यहाँ पर अगर ध्यान से देखोगे तो आपको बाइंडिंग एनर्जी निकालने का जो फॉर्मूला होता है that is delta M C square, ठीक है। जहां पर ये जो डेल्टा एम है ये आपका होता है मास defect, ठीक है। एंड इसका फॉर्मूला होता है आपका Z N P plus A minus Z M N minus M, ठीक है। तो हमने एक बेसिक फॉर्मूला लिख लिया। अब अगर बात करें अभी सिर्फ आयरन वाले केस की, तो यहाँ पर क्या देखोगे आप, इसको लिख लेते हैं हम 26 आयरन 56 को अगर देखोगे तो आप कहोगे कि ये जो 26 है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है, कितने हैं 26। नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स की अगर मैं बात करूं तो ये हो जाएंगे आपके 56 माइनस 26 that is 30, ठीक है। यहाँ तक बात हो गई, समझ में आ गई हमको। अब यहाँ पर अगर मैं इस केस के लिए अगर डेल्टा एम कैलकुलेट करूंगी तो उसमें आप देखोगे Z क्या होता है, number of proton, that is atomic number, that is 26 mass of proton plus A minus Z is 30 M N minus mass of किसका, तो आप बोलोगे 26 आयरन 56। अब यहाँ पर गलती कहाँ होने वाली है कि लोग इतना ही रख देंगे, बट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है आपसे कि आपको क्या कैलकुलेट करना है, न्यूक्लियाई का जो बाइंडिंग एनर्जी है वो कैलकुलेट करनी है। अब अगर न्यूक्लियाई की बात करेंगे तो वहाँ पर आपका इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, सिर्फ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है, है ना। तो यहाँ पर अगर ये आइटम कंसीडर करोगे तो वहाँ पर तो इलेक्ट्रॉन भी कंसीडर होगा, होगा कि नहीं। तो यहाँ पर आपको माइनस करना पड़ेगा 26 मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। आप जब इलेक्ट्रॉन को निकाल दोगे तो अब क्या बचेगा, आपका न्यूक्लियाई बचेगा, ठीक है। यहाँ तक बात आ गई हमको समझ में। अब इसको जब आप लिखोगे तो ये होगा 26 M P plus 30 M N plus 26 M E minus mass of 26 iron 56। ये मास है इसीलिए मैंने यहाँ पे मल्टीप्लाई नहीं किया है क्योंकि ऑलरेडी मैंने यहाँ पर एम लिख दिया था। आप चाहो तो इसको इस तरीके से भी अंदर भी लिख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर आप अगर इसको देखोगे तो आपको दिखेगा कि 26 M P plus M E plus 30 M N minus mass of 26 iron 56। और इसको देख के लगेगा ना कि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन ये जो मिल गए हैं ये आपका बन जाएगा मास ऑफ हाइड्रोजन आइटम। तो आप इसको लिख सकते हो 26 M H plus 30 M N minus mass of 26 आयरन 56। अब देखो हमारे पास जो मैंने आपको स्टार्टिंग में एक टेबल दी थी, है ना, एक डेटा दिया था जहां पर mass of hydrogen atom is given to you that is 1.007825 U and mass of neutron is given to you that is 1.008665 U. Okay, सारा हम यहाँ पर रखेंगे तो ये होगा 26 मल्टीप्लाई 1.007825 plus 30 multiply 1.008665 minus mass of iron that is 55.939 4939। आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको जो डेल्टा एम है वो मिलने वाला है 0.528461 यू। तो अब यहाँ पर जो आपको आंसर आया मास डिफेक्ट का वो आया है यू के टर्म में, यूनिफाइड, यूनिफाइड एटॉमिक नंबर के टर्म में। तो क्या मुझे यहाँ पर आंसर you के टर्म में चाहिए? नहीं चाहिए। मुझे अपनी जो बाइंडिंग एनर्जी है वो मुझे चाहिए अपनी एम ई वी में, मतलब that was mega electron volt में। तो अब हम जानते हैं कि 1 you and M E V के बीच में एक रिलेशन होता है, that is 1 U is equal to 931.5 M E V पर सी स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ से जो मेरा डेल्टा एम है उसको मैं कन्वर्ट कर लूँगी और ये हो जाएगा 0.528461 मल्टीप्लाई 931.5 एम ई वी सी स्क्वायर। ठीक है मैम, अब अगर मैं बाइंडिंग एनर्जी कैलकुलेट करूं which is delta M C square, delta M की वैल्यू रख देती हूँ 0.528461 मल्टीप्लाई 931.5 एम ई वी पर C square multiply C square, C cut cut जाएगा और आपकी जो बाइंडिंग एनर्जी आएगी यहाँ से ये आएगी आपकी 492.26 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इसका मतलब मैंने या आपने और हमने आयरन न्यूक्लियाई के लिए आपने बाइंडिंग एनर्जी कैलकुलेट कर ली that is 492.26 mega electron volt. अब हम इसी तरीके से इस बिस्मथ के लिए फाइंड करते हैं। अब बिस्मथ के लिए अगर देखें तो बिस्मथ को हमने कुछ इस तरीके से क्वेश्चन में दिया है। तो यहाँ पर देखोगे तो आप कहोगे मैम नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो हैं वो 83 है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स जो हैं वो आपके हैं 209 माइनस 83 which is 126। ठीक है, तो हमने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स लिख लिए हैं। अब यहाँ पर अगर देखोगे तो मास डिफेक्ट आपका हो जाएगा Z is number of proton that is 83 MP plus A minus Z is 126 M N और यहाँ पर आपका आने वाला है मास ऑफ बिस्मथ That is 83,209 B I minus, क्या माइनस करोगे आप? इलेक्ट्रॉन की मास को माइनस करोगे। क्यों करोगे? क्योंकि आपको यहाँ पर न्यूक्लियाई के बाइंडिंग एनर्जी के बारे में पूछा गया है। तो ये हो जाएगा minus 83 mass of electron, ठीक है। तो यहाँ से जब आप फिर से इसको सॉल्व करोगे तो ये आपका कुछ बनेगा 83 एम एच, एम पी और एम ई क्या बना देते हैं, mass of hydrogen atom plus 126 mass of nitrogen atom minus mass of 83 bismuth 209। इस तरीके से आपकी बन जाएगी। एम एच का आपको दिया गया है कितना मास गिवन है, that is 83 multiply 1.007825 plus 126 multiply 1.008665 minus, यहाँ से आप जब बिस्मिथ के मास को माइनस करोगे जो कि आपको गिवन है that is 208.9980388। Solve करोगे तो यहाँ से आपको जो डेल्टा एम है वो मिलेगा 1.760877 यू। तो आपको डेल्टा एम किस में मिला है? यू में। लेकिन आपको आंसर किस में चाहिए बाइंडिंग एनर्जी का? वो आपको चाहिए एम ई वी में। आपके पास रिलेशन है तो आप क्या करोगे, डेल्टा एम को अब आप कन्वर्ट कर लोगे एम ई वी पर सी स्क्वायर में। तो आप यहाँ पर लिखोगे 1.760877 मल्टीप्लाई 931.5 एम ई वी पर सी स्क्वायर। आपने अपना क्या लिख लिया, डेल्टा एम लिख लिया। अब अगर आपसे बोले बाइंडिंग एनर्जी फाइंड करने के लिए तो डेल्टा एम सी स्क्वायर है, डेल्टा एम की वैल्यू रखोगे that is 1.760877 multiply 931.5 और यहाँ पर हो जाएगा M E V C square multiply C square, cancel out होगा, आपका आंसर निकल कर आएगा बाइंडिंग एनर्जी का 1640.26 एम ई वी। तो आपकी बाइंडिंग एनर्जी दोनों केसेस के लिए निकल आई है, देखो दोनों के लिए निकल आई। अब यहाँ पर क्या बोला गया है, अब यहाँ पर आपने दोनों ही इंडिविजुअल केसेस के लिए आपने निकाले, लेकिन आपसे यहाँ पर पूछा गया है बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, तो कैसे निकालोगे? तो क्या करोगे, आपकी ये जो बाइंडिंग एनर्जीज आई हैं जो भी आपने निकाली हैं, इसको आप डिवाइड किससे करोगे, आप डिवाइड करोगे इसको मास नंबर से, जहां पर आपके नंबर ऑफ, अ, जहां पर आपके इसको किससे डिवाइड करोगे, किसे आयरन का निकालना है average binding energy per nucleon, तो आप लिख दो यहाँ पर for iron case Average binding energy for new per nucleon क्या हो जाएगी? 492.26 upon 56 which is equal to 8.79 MeV। तो ये आपके लिए किसकी निकल कर आई? आयरन की, क्योंकि यहाँ पर बात किसकी थी? न्यूक्लियाई की, ठीक है। अब अगर आप इसी तरीके से बिस्मथ के लिए निकालोगे बाइंडिंग एनर्जी तो क्या करना पड़ेगा आपको? तो आपको इस बाइंडिंग एनर्जी को आपको डिवाइड करना पड़ेगा 209 से। तो यहाँ पर आपकी कैलकुलेट होकर आएगी ये average binding energy per nucleon calculate हो जाएगी 1640.26 divided by 209 which is 7.848 mega electron volt. अब दोनों को देखोगे ना तो आपको दिखेगा कि जो average binding energy per nucleon for iron case है that is greater than the bismuth case. यहाँ पर ये मैंने क्यों आखिरी में किया? क्योंकि यहाँ पर आप सब भी यहाँ पर ही खत्म कर देते हैं आंसर, इसीलिए मैंने यहाँ पर इस चीज़ को जो एवरेज बाइंडिंग पर न्यूक्लियॉन था वो मैंने एंड में निकाला ताकि आपको ये दिमाग में रहे कि क्वेश्चन को किस तरीके से हमको पढ़ के पूरा सॉल्व करना है। क्यों हमने करा है? क्योंकि न्यूक्लियाई की पूछा तभी तो हमने इलेक्ट्रॉन माइनस किया था। जब इलेक्ट्रॉन माइनस करा है तो बाइंडिंग एनर्जी को जो आपकी आई है वो तो आ गई है, लेकिन बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन आपको निकालना पड़ेगा because यहाँ पर पूछा वही गया है। इसका मतलब क्वेश्चन नंबर 4 पूरा सॉल्व हो जाता है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है हमारा फिफ्थ क्वेश्चन जिसमें बोला गया है कि a given coin has a mass of 3 gram, 3 gram का मास है कॉइन का। Calculate the nuclear energy that would be required to separate all the neutrons and protons from each other. That is कौन सी न्यूक्लियर एनर्जी हो जाएगी? फिर बाइंडिंग एनर्जी हो जाएगी। For simplicity assume that coin is entirely made of copper items, 2963 copper items, जिसका मास हमें ऑलरेडी गिवन है 62.92960 यू। अब लिख लेते हैं गिवन पोर्शन। तो गिवन के अकॉर्डिंग अगर चलेंगे तो गिवन में है हमारे पास mass of coin that is 3 gram. फिर आपके पास गिवन है मास ऑफ 29 Cu 63 atoms is equal to 62.92960 U. Okay, अब यहाँ पर मुझे ये बताओ, ये तो लाइन लिखी गई है कि जो कॉइन है वो हमारा कॉपर आइटम्स का बना हुआ है, ठीक है। तो कॉपर आइटम्स को मैंने यहाँ पर इस तरीके से लिख दिया जो उसका नोटिफिकेशन है, ये रहा। अब ये 63 जो मेरा मास नंबर है उसका मतलब क्या होता है, उसका सिग्निफिकेंस क्या होगा? तो आप बोलोगे मैम इतनी बार पढ़ चुके हैं that 1 mole is equal to 63 grams, या फिर मैं कह सकती हूँ Avogadro number is equal to 63 gram. यहाँ से 1 gram is equal to Avogadro number upon 63, तो ये मेरा किसका आ गया, 1 ग्राम का। 1 ग्राम ऑफ कॉपर आइटम्स की बात हो रही है कि इतने 1 ग्राम में इतने कितने नंबर ऑफ कॉपर आइटम्स है, तो वो ये है, ठीक है। अब यहाँ पर जो कॉइन है उसका मास है 3 ग्राम्स, तो मैं यहाँ से ये 3 ग्राम्स निकाल सकती हूँ, तो ये हो जाएगा N A upon sixty three multiply 3, तो ये क्या हो जाएगा मेरा, तो मैं लिखूंगी number of 29 C U sixty three items in 3 gram of coin कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे एवोगैड्रो नंबर होता है मेरा 6.023 into ten to the power 23 upon 63 multiply 3 which is 21। आप इसका मल्टीप्लाई करोगे, वो डिवाइड करोगे 6.023 को 21 से, तो आपका मिलेगा, आपका जो आंसर आने वाला है that is, तो ये मेरा निकल कर आ गया 2.86 into ten to the power 22 items. ये क्या निकल कर आए हैं, number of copper items in 3 gram of coin. Okay, यहाँ तक हमने बात समझ ली। अगर हम लोगों को बाइंडिंग एनर्जी निकालनी है तो उसका फॉर्मूला होता है delta M C square, where delta M is the mass defect. यहाँ पर अगर मैं इस केस में, इस कॉपर आइटम्स के केस में अगर डेल्टा एम निकालूंगी, फॉर्मूला क्या होता है, तो आप बोलोगे Z M P plus A minus Z M N minus M, यही होता है। ये माइनस एम क्या है, कॉपर आइटम हो जाएगा। ये नंबर आपका mass of proton, mass of neutron, Z क्या होते हैं, number of protons, A minus Z होता है आपका नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, ठीक है। अब इस कॉपर आइटम में कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं, तो आप बोलोगे 29। कितने नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स हैं, तो 63 माइनस 29 which is 34, ठीक है। तो यहाँ तक हमने लिख लिया है जो इस केस के लिए। अब मुझे ये बताओ कि हम जब डेल्टा एम की बात करते हैं तो वहाँ पर हम ये कंसीडर क्या करते हैं, न्यूक्लियर मासेस कंसीडर करते हैं। यहाँ पर हमें जो ये कॉपर का मास है वो हमें गिवन किसका है, कॉपर आइटम्स का, not nuclear.
तो हमें इस कॉपर आइटम्स के मास में से क्या माइनस करना पड़ेगा, इसके इलेक्ट्रॉन का मास। तो हमें क्या बचेगा, न्यूक्लियर मास बचेगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पर लिखूंगी mass of 29 Cu 63 minus mass of electron. कितने इलेक्ट्रॉन है, तो आप बोलोगे जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन है, तो 29 एम ई हो जाएगा, माइनस 29 एम ई कर दिया। अब मेरा Z क्या है यहाँ से, तो आप बोलोगे Z आपका है number of protons which is 29 M P plus A minus Z आया आपका 34 M N minus mass of 29 Cu 63 mine plus 29 M E. ठीक है, अब ये mass of proton mass of electron दोनों के बाहर है 29, तो 29 कॉमन निकलेगा, बचेगा क्या, mass of proton and mass of electron. ये क्या मिलके बनाते हैं, मास ऑफ हाइड्रोजन। तो मैं डायरेक्ट लिख देती हूँ 29 mass of hydrogen plus 34 mass of neutron minus mass of 63 Cu 29। Okay, तो इतना भी लिख दिया। अब मुझे ये पता है क्योंकि जो मैंने स्टार्टिंग में आपको एक इम्पॉर्टेंट डेटा का टेबल दिया था या फिर एक स्लाइड थी, ठीक है, जहाँ पर आपने देखा था कि जो आपका मास ऑफ हाइड्रोजन होता है वो कितना होता है, 1.007825 U and mass of neutron होता है 1.008665 यू। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया, मतलब अब क्या बचा है मेरा काम, सिर्फ यहाँ पर वैल्यूज को रख देना, रख देते हैं। तो ये हो जाएगा 29 multiply 1.007825 plus 34 multiply 1.008665 minus mass of copper that is 62.92960। ये आपका निकल कर आएगा, तो मेरा ये क्या निकल कर आ गया, ये मेरा निकल कर आया 0.591935 यू। ये मेरा जो मास डिफेक्ट आया है ये मेरा होगा 1 ग्राम के लिए, बट यहाँ पर बात की गई है कितने मास की, 3 ग्राम्स की, और 3 ग्राम्स में मैंने नंबर ऑफ आइटम्स मेरे निकाल लिए हैं। तो इतने ये वन जो नंबर ऑफ आइटम्स में, एक नंबर ऑफ आइटम्स में इतना है, तो इतने नंबर ऑफ आइटम्स में कितना मास डिफेक्ट होगा, तो आप कहोगे delta M is equal to 0.591935 multiply 2.86 into ten to the power 22। तो ये आपका आएगा, तो आप यहाँ पर लिख दोगे कि ये मेरा आया है कितने आइटम्स के लिए, सिर्फ एक आइटम का मास डिफेक्ट इतना है, तो नंबर ऑफ सारे जितने भी आइटम्स प्रेजेंट हैं इस कॉपर में, जो कि 3 ग्राम कॉपर है, उसमें कितने आइटम्स हैं, 2.86 into ten to power 22। इतने आइटम्स का जो मास डिफेक्ट है वो आपका आएगा 1.69766958 into ten to the power 22 U, क्योंकि हमने मल्टीप्लाई कर दिया। अब मेरा ये निकल कर आया है यू में, ठीक है, मुझे मेरी बाइंडिंग एनर्जी जो है वो होती है हमेशा एम ई वी में। ठीक, तो हम क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि जो वन you होता है वो होता है nine thirty one point five M E V upon C square. तो मैं डेल्टा एम को कन्वर्ट कर लेती हूँ। डेल्टा एम मेरा है यहाँ पर one point six nine seven six six five eight multiply nine thirty one point five M E V upon C square. Okay, यहाँ तक मैंने क्या निकाल लिया, अपना मास डिफेक्ट। अब मुझे जो मेरा फाइनली जो मुझे निकालना है that is binding energy which is delta M C square. Delta M की वैल्यू मैं रखती हूँ one point six nine seven six six five eight multiply nine thirty one point five M E V upon C square और मल्टीप्लाई में भी है सी स्क्वायर, ये हो गई कैंसिल आउट। अब क्या करना है, सिर्फ मल्टीप्लाई करना है, आपको रिजल्ट मिल जाएगा बाइंडिंग एनर्जी का in terms of M E V. तो ये निकल कर आएगा one point five eight one into ten to the power twenty five M E V. Okay, तो आप कहोगे कि मैम हम समझ गए कि आपको इतनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट है in terms of M E V to separate all the neutrons and protons from each other. अब अगर आपसे आंसर पूछ लिया जाए जूल में तो क्या करोगे? तो आप जानते हो कि one electron volt is equal to one point six into ten to the power minus nineteen joule. तो वन एम ई वी किसके बराबर हो जाएगा? तो आप कहोगे one M E V is equal to one point six into ten to the power minus thirteen joule. कैसे आया होगा? Ten to the power minus thirteen multiply M है, मेगा है, ten to the power six which is minus thirteen बचेगी पावर। तो ठीक है, ये हो जाएगा। इसका मतलब अगर मुझे इसको जूल में कन्वर्ट करना है तो क्या करूंगी मैं? तो ये मेरा हो जाएगा E B is equal to one point five eight one multiply ten to the power twenty five multiply one point six into ten to the power minus thirteen joule और इसका आंसर आने वाला है मल्टीप्लाई करने के बाद two point five two nine six into ten to the power twelve joule. आप चाहो तो जो अपना आंसर है वो एम ई वी पर भी छोड़ सकते हैं, आपसे जूल में पूछा जाए तो यहाँ पर भी छोड़ सकते हैं, दोनों ही आंसर सही हैं। इसका मतलब हमने कैलकुलेट कर ली वो न्यूक्लियर एनर्जी जिस जितनी हमें रिक्वायर्ड होगी न्यूट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स को सेपरेट करने के लिए फ्रॉम ईच अदर। ठीक है, तो हमने लिख दिया, इसका मतलब अपना आंसर खत्म करते हैं। आंसर फिनिश होते ही चलते हैं और मूव करते हैं अपने सिक्स्थ क्वेश्चन पर। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन और जिसमें आपको देख रहे हैं कि पूछा गया है कि इनकी न्यूक्लियर रिएक्शंस हमको लिखनी है और बहुत सारे पार्ट्स दिख रहे हैं, सेवन पार्ट्स। ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं अपना फर्स्ट पार्ट। अगर फर्स्ट पार्ट की बात करें तो फर्स्ट एंड सेकंड में आपको क्या पूछा है, अल्फा डिके पूछा है।
ठीक है, ये एलिमेंट्स आपको दिए गए हैं। अब इसके पहले अगर आपको अल्फा डिके की रिएक्शन लिखनी है तो पता भी तो होना चाहिए कि अल्फा डिके में हो क्या रहा है। तो अल्फा डिके में क्या होता है, अल्फा डिके में आपके जो प्रोटॉन्स हैं वो हर डिके में टू प्रोटॉन्स लॉस्ट होते हैं एंड नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स जो हैं वो आपके फोर लॉस्ट होते हैं। इसका कहने का मतलब ये है कि अगर हमारी रिएक्शन है A Z X A that goes to Z minus two, मतलब प्रोटॉन्स हमने रिड्यूस करे टू एंड आपका जो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स होते हैं वो आपके रिड्यूस होंगे फोर एंड आपकी एक हीलियम एंड आपका जो हीलियम है वो बाहर आएगा, ठीक है, टू एच ई फोर। ओके, तो यहाँ पर ये किसका काम है, ये होता है काम हमारा अल्फा डिके में। अब इतनी बात समझ में आ गई तो अब यहाँ पर हम देखेंगे अपना फर्स्ट पार्ट। अगर फर्स्ट पार्ट की बात करें तो फर्स्ट पार्ट में आपको दिया गया है एक्स क्या है, R A eighty eight and two twenty six. तो हमारे प्रोटॉन्स कितने हैं, एटी एट है, मतलब एटी एट में से आप कितना रिड्यूस करोगे, टू। एंड यहाँ पर नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स जो है ऊपर वो टू ट्वेंटी सिक्स में से आपके जाएंगे फोर, तो यहाँ पर कुछ आएगा Y plus four H E two, ठीक है। तो अब इसको देखोगे तो जैसे ही आपको नंबर ऑफ प्रोटॉन्स रिड्यूस होके देखेंगे वो देखेंगे आपको एटी सिक्स, मतलब नंबर ऑफ प्रोटॉन्स मतलब एटॉमिक नंबर किसका होता है एटी सिक्स, तो आप कहोगे ये होता है मेरा रेडॉन का, तो ये हो जाएगा आर एन और ये हो जाएगा two twenty two is the mass number of radon plus two H E four. ये हमने कौन सा पार्ट कर लिया, अपना फर्स्ट पार्ट जिसमें क्या हो रहा है, अल्फा डिके हो रहा है। अब इसी तरीके सेकंड पार्ट देखोगे तो सेकंड पार्ट में आपको दिया गया है प्लूटोनियम पी यू 94 242, इसका हमें क्या करना है, अल्फा डिके करना है, न्यूक्लियर रिएक्शन लिखना है। तो आप मुझे ये बताओ कि यहाँ पर भी जो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं वो आपके रिड्यूस कितने होंगे, टू, टू इसमें से करोगे तो कितना हो जाएगा 92, और 242 में से कितने जाएंगे 4, मतलब कितना हो जाएगा 238। अब 92 आपका जो एटॉमिक नंबर आया है वो किसका होता है? बिल्कुल सही, यूरेनियम का होता है। प्लस हीलियम एनर्जी तो बाहर आनी ही है, लिख दिया है मैंने। तो मतलब फर्स्ट और सेकंड पार्ट जो है जिसमें हमको क्या करना था, अल्फा डिके करना था, वो हमने कर लिए हैं कंप्लीट। अब हम क्या देखेंगे अपना बीटा माइनस डिके। तो बच्चों जैसे ही आप इसका थर्ड एंड फोर्थ पार्ट देखने जा रहे हो जिसमें बोला गया है beta minus decay of phosphorus 1532 और बिस्मथ 83 210, हम पहले देखेंगे अपना थर्ड पार्ट। उसको देखने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि बीटा माइनस डिके जो है उसमें हो क्या रहा है। तो बीटा माइनस डिके की अगर बात करें, इसमें क्या होता है कि आपका हर बीटा माइनस डिके पर there is a gain of one proton, gain of one proton and anti neutrino is emitted. ठीक है, बाकी मास नंबर वगैरह में कोई भी चेंज नहीं होने वाला है। ये आपका कंसेप्ट होता है बीटा माइनस डिके का। अब इसमें अगर आप फोर्थ पार्ट या थर्ड पार्ट अगर आप देखोगे जिसमें आपको एलिमेंट दिया है फॉस्फोरस 1532, अब इसके अकॉर्डिंग अगर चलोगे तो यहाँ पर क्या हो रहा होगा, गेन ऑफ प्रोटॉन, मतलब 15 आपके प्रोटॉन है तो ये हो जाएंगे 16। जैसे 16 दिखा मतलब मास नंबर वो आपका एटॉमिक नंबर हो गया है 16। किस एलिमेंट का होता है एटॉमिक नंबर, तो आप बोलोगे सल्फर। तो सल्फर एंड आपका मास नंबर में कोई भी चेंज नहीं होगा। एंड किसका आपका, आप यहाँ पर क्या क्या और एमिट होगा, एंटी न्यूट्रिनो एमिट होगा, उसके साथ साथ आपका एक इलेक्ट्रॉन एमिट होगा और आपका एंटी न्यूट्रिनो एमिट होगा। तो ये कंसेप्ट हो गया यहाँ पर, ठीक है, यहाँ तक कोई भी हमको दिक्कत नहीं है। तो ये आपका काम होता है बीटा माइनस डिके का, और इस तरीके की आपकी इक्वेशन फॉर्म होती है। अब यहाँ पर अगर आप देखो फोर्थ पार्ट में जहाँ पर बात की गई है बिस्मिथ की, तो वो है आपका 83 बिस्मिथ 210। अब मुझे यहाँ पर बताओ क्या हो जाएगा, यहाँ पर भी गेन होगा एक प्रोटॉन का, मतलब हो जाएगा 84। 84 किसका एटॉमिक नंबर होता है? अब जैसे इसने गेन करा यहाँ पर आपका एटॉमिक नंबर बना 84। आपके दिमाग में क्लिक होगा कि अरे ये तो पोलोनियम का है, ठीक है ना। तो पोलोनियम को रिप्रेजेंट करते हैं पी ओ से, और आपका जो मास नंबर है 210 वो तो सेम रहने वाला है, साथ में एमिट होता है इलेक्ट्रॉन प्लस एंटी न्यूट्रिनो। अब ये एंटी न्यूट्रिनो होने के कारण ही इक्वेशन जो है बैलेंस रहती है, क्योंकि ये होता है N equal to P plus C, और यहाँ पर वो सब चीज़ें हो जाती हैं बैलेंस, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन सब वो बैलेंस कर देते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब, मतलब क्या हुआ, थर्ड एंड फोर्थ पार्ट भी हमारा सॉल्व हो गया, जिसमें बात की गई थी बीटा माइनस डिके की। अब हम देखेंगे इसके दूसरे वाला concept, that is beta plus concept.
ठीक है, बीटा प्लस डिके देखने वाले हैं। अब जैसे ही बीटा प्लस की बात करोगे तो यहाँ पे फिफ्थ और सिक्स्थ जो है इसी पे डिपेंडेंट है। इसका मतलब हमें बीटा प्लस में क्या हो रहा है वो पता होना चाहिए। बीटा प्लस में क्या होता है कि आपके जो प्रोटॉन है वो क्या हो जाते हैं, गोज डाउन बाय वन, एंड अब आपका एमिट होता है इसके साथ एक neutrino item, not anti neutrino, और इलेक्ट्रॉन जो है वो होता है ई प्लस। ठीक है, तो ये सब चीज़ें आपकी बीटा प्लस डिके में हो रही होती हैं। अगर हम लोग फिफ्थ का देखें तो फिफ्थ में जो आपको एलिमेंट दिया है that is carbon. इसका अगर आप बीटा प्लस डिके करोगे तो जो प्रोटॉन है मतलब सिक्स जो है उसमें करना पड़ेगा minus one which is five, और फाइव हमारा जो एटॉमिक नंबर है वो होता है बोरॉन का, और आपका मास नंबर रहेगा सेम। साथ में एमिट क्या होगा, one electron plus zero plus mu. ठीक है, जो यहाँ पर आपको एंटी न्यूट्रिनो था अब आपको वो मिला neutrino. Similarly for the sixth part जिसमें भी आपको क्या करना है, बीटा प्लस डिके करना है, वहां पर आपको एलिमेंट दिया है टेक्नीशियम that is T C, आपको इसका मास नंबर है 97 और atomic number which is number of protons है 43, इसमें भी रिड्यूस होगा मतलब बनेगा 42, और 42 किसका होता है, मॉलिब्डेनम का होता है, तो एम ओ, और 97 plus one electron plus zero plus neutrino. तो ये आपका क्या हो गया है, आपने अपने सिक्स्थ पार्ट तक आपने सॉल्व कर लिया। मतलब अभी आपने क्या पढ़ लिया, alpha decay, beta minus decay and beta plus decay, इनके ऊपर आपने सॉल्व कर लिए हैं। अब आपका लास्ट पार्ट में पूछा गया है इलेक्ट्रॉन कैप्चर ऑफ 54 xenon 120। ठीक है, चलो इसको देखते हैं। तो बच्चों सेवेंथ को, सेवेंथ पार्ट में से पूछा है कि आपको क्या करना है, इलेक्ट्रॉन कैप्चर करना है इस एलिमेंट का जिसका एटॉमिक नंबर है 54 xenon 120। अब जब कभी भी हम इलेक्ट्रॉन कैप्चर की बात करेंगे, मतलब न्यूक्लियस के ऑर्बिट के पर जो बाहर ऑर्बिट पर इलेक्ट्रॉन है उसको हमें कैप्चर करना है। जब भी हम उसे कैप्चर करने की बात करेंगे तो वहाँ पर जो ये नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है जो कि एटॉमिक नंबर है उसमें क्या होगा, डिक्रीज, डिक्री, डिक्रीज होते हैं वो बाय वन, एंड साथ में वो रिलीज करते हैं न्यूट्रिनो। मतलब यहाँ पर 54 xenon 120 है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स आपके डिक्रीज हो जाते हैं इलेक्ट्रॉन कैप्चर के टाइम, तो ये 53 is the मा एटॉमिक नंबर ऑफ आयोडीन और मास नंबर आपका रहेगा सेम, साथ में वो रिलीज करेगा न्यूट्रिनो। तो ये आपकी इक्वेशन हो जाएगी इलेक्ट्रॉन कैप्चर की। तो चलो हमने सारे पार्ट सॉल्व कर लिए सिक्स क्वेश्चन के, सेवन पार्ट थे, सेवन के सेवन सॉल्व कर लिए, समझ लिए। आप देखेंगे नेक्स्ट पार्ट जिसका नंबर हो जाएगा सेवन।
तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है हमारा सेवेंथ क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि a radioactive isotope has a half life of T years, how long will it take the activity to reduce to 3.125% and B में है 1% ऑफ इट्स ओरिजिनल वैल्यू। ये आपका क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या है कि जो रेडियो एक्टिव आइसोटोप था, आप लिखेंगे गिवन रेडियो एक्टिव आइसोटोप कितना हाफ लाइफ ले रहा है, half life of T years. ठीक है, इसका मतलब जो टी हाफ है वो आपका कितना है, टी है, ओके, टी ईयर्स है। अब उसने पूछा है ये पार्ट में कि उसे कितना टाइम लगता है 3.125% होने में। ठीक है, तो हम मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं, हम मान लेते हैं let N naught be the actual amount of isotope, radioactive amount of radioactive isotope. ठीक, एंड फिर बोलते हैं हम कि let N be the amount left by decaying. इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर डिके होने कितना बचा है, 3.125%। तो मतलब n upon N naught is equal to 3.125% which is equal to 3.125 upon 100 which is equal to 1 upon 32. अब यहाँ से आपको क्या मिल गया, आप यहाँ से बोलोगे कि n upon N naught is equal to 1 upon 32. But हमने जब इस चैप्टर को रीड करा अच्छे से तो हमने देखा था कि जो रिलेशन होता है n upon N naught का, that is n equal to N naught E lambda minus lambda T. ठीक है, तो यहाँ से n upon N naught जो है वो किसके बराबर है, e to the power minus lambda T. अब अगर इन दोनों को देखो तो हमें क्या दिखेगा कि e की power minus lambda T is equal to one upon thirty two. बिल्कुल, तो यहाँ से हो जाएगा e की power minus lambda T is equal to one upon thirty two, where lambda is the decay constant. ठीक है, और जो हमारा लैम्डा होता है हाफ लाइफ के लिए वो कितना होता है, तो आप कहोगे 0.693 अपॉन टी हाफ, यही होता है। ठीक है, यहाँ से अगर मैं यहाँ से लिखना चाहूँ, इस ई को हटाना चाहूँ तो minus lambda t is equal to log one upon thirty two, यही होगा, बिल्कुल यही होगा। अब इसको भी अगर मैं सॉल्व करना चाहूँ तो ये होगा minus lambda t is equal to log a upon b, that is log a minus log b. Log a मतलब log one minus log b which is thirty two. अब यहाँ तक हमको समझ में आ गया, हम सभी ने इतनी मैथमेटिक्स तो पढ़ी हुई है। अब यहाँ पर अगर देखोगे तो लॉग वन ये रहा, ये क्या हो जाएगा लॉग टू की पावर फाइव। अब जैसे ही लॉग ए की पावर बी होता है तो क्या होता है बी लॉग ए, तो ये हो जाएगा log one minus five log two, ये क्या हो रहा है माइनस लैम्डा टी, ठीक है। ये आपका निकल कर आएगा three point four six four three, three point four six five seven, तो ये हो जाएगा minus three point four six five seven. ये आया आपका माइनस लैम्डा टी, माइनस से माइनस हो गया कैंसिल, तो आपके पास बचेगा lambda t is equal to three point four six five seven. यहाँ से आपको कैलकुलेट क्या करना है, ये टी निकालना है ना, है ना, क्या निकालना है, टाइम ही तो निकालना है, कितना टाइम लग रहा है, तो टी इक्वल टू हो जाएगा three point four six five seven. Okay, अब हमने यहाँ पर अपॉन है लैम्डा, लैम्डा अभी हमने देखा कि यहाँ पर अगर हाफ लाइफ की बात होती है तो जो मेरा लैम्डा है उसका ये रहता है zero point six nine three upon T half, तो यहाँ पर मैं लिखूंगी three point four six five seven upon zero point six nine three upon T half, and यहाँ पर जो टी हाफ है वो किसके बराबर है, टी के बराबर है, तो ये मेरा हो जाएगा सॉल्व करने के बाद फाइव टी ईयर्स। तो इसको इतना रिड्यूस होने के लिए कितना टाइम लग रहा है, तो आप कहोगे फाइव टी ईयर्स। तो hence it will take a five T years to reduce to three point one two five percent of its original value. तो ये तो हमने एक जो ऑथेंटिक इसका फॉर्मूला है या मेथड है उससे हमने सॉल्व करा। अगर हम इसको डायरेक्टली सॉल्व करना चाहते हैं तो क्या करते, हम मान लेते क्या कि हम मान लेते पहले इसकी वैल्यू होगी हंड्रेड परसेंट, कितना करना है हमें, हाफ करते हुए जाना है ना, हाफ लाइफ की बात हो रही है, तो ये मान लेते हैं कि ए वन टी ईयर्स में ये हाफ हुआ होगा, फिफ्टी हो गया, फिफ्टी परसेंट। फिर हम मान लेते हैं कि अनदर टी ईयर्स में ये फिर से हाफ हुआ होगा, मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट। फिर हम मान लेते हैं कि अनदर टी ईयर्स में ये फिर से हाफ हुआ, ट्वेंटी फाइव का हाफ कितना होता है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव।
परसेंट। फिर हम मान लेते हैं कि अनदर टी ईयर्स में ये और हाफ हुआ होता, कब तक हम करें, जब तक हमको इतना ना मिल जाए, ठीक है। Twelve point five, twelve point five का हाफ क्या हो जाएगा, तो आप बोलोगे 6.25%। फिर अनदर टी ईयर्स में ये होता 3.125%। और हम काउंट कर लेते हैं कितने टी है, तो 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, तो 5 टी ईयर्स लग रहे होते। ये मेथड आप यूज करोगे जब भी आपको इस तरीके के क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव में आए, ठीक है ना। तो ये आप आगे आके ट्रिक्स पढ़ोगे, लेकिन अभी तो अगर आपके बोर्ड एग्जाम्स में होगा तो होंगे तो आपको इसी तरीके से अपने सॉल्यूशंस को कंप्लीट करना है, बिल्कुल एक प्रॉपर वे से। तो यहाँ पर हमने सारी चीज़ें समझ ली हैं, समझ ली हैं, देख ली हैं। तो अब चलेंगे अपने इसके बी पार्ट की तरफ। तो अब इसके बी पार्ट में कितना पूछा है कि ये अपने ओरिजिनल वैल्यू का कितना हो जाए, 1% हो जाए। तो यहाँ पर इसके बी पार्ट के लिए हम लिख देंगे 1%। मतलब क्या हो गया, फिर से वही मैंने लिखा है कि एन नॉट वही है, एक्चुअल अमाउंट ये है, आपका अमाउंट लेफ्ट जो बचा है, तो एन अपॉन एन not हो जाएगा आपका 1% which is 1 upon hundred. और हम जानते हैं कि जो एन अपॉन एन not है वो किसके बराबर होता है, e to the power minus lambda t, पढ़ा है ना। तो यहाँ पर ये हो जाएगा e to the power minus lambda t is equal to one upon hundred, that is minus lambda t is equal to log one upon hundred. अब मैंने पूरा इसलिए नहीं लिखा क्योंकि ए पार्ट जैसा ही है ना, सिर्फ वैल्यू ही तो चेंज हुई, इसलिए मैंने इसको पूरा नहीं बताया कि किस तरीके से ये आया है। तो आपको जो अभी आपने ए पार्ट में समझा है वही आपको यहाँ अप्लाई करना है। तो ये हो जाएगा minus lambda t is equal to log one minus log hundred. ये हो जाएगा minus lambda t is equal to, ये तो हो गया zero log one minus two log ten. कैसे आ गया भाई, क्योंकि टेन टू दी पावर स्क्वायर है तो स्क्वायर बाहर निकल आया टू लॉग टेन। तो यहाँ से minus lambda t is equal to minus four point six zero six, ये हो जाएगा मेरा माइनस माइनस कैंसिल एंड मेरा जो टी है वो हो जाएगा 4.606 अपॉन लैम्डा। हम जानते हैं कि हाफ लाइफ के लिए जो लैम्डा होता है that is 0.693 upon T half, where T half is equal to T. तो ये हो जाएगा 4.606 upon 0.693 upon T half which is equal to T. तो यहाँ से आपका ये निकल कर आएगा टी, जो कि आपको निकालना था कितना टाइम लगेगा उसको 1% होने में ओरिजिनल वैल्यू के। तो यहाँ पर आपका निकल कर आएगा 6.645 टी ईयर्स। तो ये आपका क्या कैलकुलेट हो गया कि आप यहाँ पे लिख दोगे hence it will take 6.645 T years to reduce 1% of its original value. इसका मतलब क्वेश्चन नंबर 7 को करते हैं लॉक और चलते हैं और देखते हैं अपना एट्थ क्वेश्चन। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर है हमारा क्वेश्चन नंबर 8, जिसमें बोला गया है कि एक normal activity of living carbon containing matter, उसको कितना दिया है 15 decays per minute for every gram of carbon. This activity arises from a small proportion of radioactive 46 carbon present with the stable carbon isotope, that is 12,6 carbon. When the organism is dead, it dead, its interaction जो है उसका एटमॉस्फेयर के साथ, जो कि अभी तक इक्विलिब्रियम में था, वो भी क्या होने लगता है, ड्रॉप होने लगता है, उसकी जो एक्टिविटी है वो ड्रॉप होने लगती है। Now from the known half life which is 5730 years of 14,6 carbon, उसमें now major activity and the age of specimen can be approximately estimated, and this is the principle of 14,6 carbon dating. And suppose a specimen जो है वो मोहनजोदड़ो टाइम से बिलोंग करता है, उसकी एक्टिविटी आपको गिवन है 9 decays per minute per gram of carbon. यहाँ पर आपको एक अप्रॉक्सीमेट एज बतानी है इंडस वैली सिविलाइजेशन की। ओ my God, इतना बड़ा क्वेश्चन पढ़ने का ऐसे लगता है ना, ओ my God कितना बड़ा क्वेश्चन था, मुझे तो कुछ पता नहीं चल रहा है इसमें करना क्या है। दिख बहुत लेंदी रहा है, लेकिन जैसे ही हम गिवन पोर्शन को लिख लेंगे ना, आपको समझ में आने लगेगा मैं करना क्या है। तो अगर हम देखें यहाँ पर, तो आपको यहाँ पर क्या दिया गया है, आपकी जब आपका जो लिविंग कार्बन, अ, कंटेनिंग जो मैटर था उसकी आपको नॉर्मल एक्टिविटी गिवन है, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर आप लिखोगे ए नॉट आपको गिवन है, that is the normal activity, जो कि आपकी किसकी है, कार्बन कंटेनिंग मैटर की, वो आपकी दी है 15 decays per minute for every gram of carbon, या फिर पर ग्राम भी आप बोल सकते हो, ठीक है। फिर उसके बाद आपके पास गिवन है T half which is 5730 years. फिर आपके पास यहाँ पर गिवन है जब वो आपका जो ऑर्गेनिज्म है उसकी डेथ हो जाती है, आपका जो ड्रॉप होने लगती है एक्टिविटी, एंड उसके बाद जो स्पेसिमेन मिला है मोहनजोदड़ो से जिसकी एक्टिविटी आपको दी गई है 9 डिकेज, तो कितनी है ए आप कितना हो गया है 9 डिकेज पर मिनट पर ग्राम, या फिर आप पर मिनट यहाँ पर भी पर ग्राम लगा सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या बताना है, उसकी एज बतानी है, ठीक है। हम मान लेते हैं कि जब यहाँ पर ये वाली एक्टिविटी हो रही होगी जो कि एक नॉर्मल एक्टिविटी है, उस टाइम पर जो हमारे रेडियो एक्टिव आइटम्स हैं उस नॉर्मल कार्बन कंटेनिंग मैटर में, वो आप मान लो एन नॉट, ठीक है। तो हम लिख देंगे let N naught be the radioactive items present in normal carbon containing matter.
और इसके लिए वो हो गए होंगे एन, जो कि आपको किस, किसके होंगे, मोहनजोदड़ो स्पे, स्पेसिमेन के होंगे, उसमें जो आपके रेडियो एक्टिव आइटम्स होंगे। ठीक है, इतनी बात भी हो गई क्लियर। अब हम जानते हैं क्या कि हमारा जो एक रिलेशन होता है लैम्डा और टी के बीच में, और आपने फॉर्मूलेज भी पढ़े हैं इस चैप्टर के अंदर, एक पढ़ा है नंबर ऑफ आइटम्स का which is this one, and एक आपने पढ़ा है आपने एक्टिविटी का या फिर रेडियो एक्टिव एक्टिविटी का, that is A equal to A naught E to the power minus lambda T. और आप यहाँ पर लिखा देखा होगा आपने R equal to R naught E to the power minus lambda T. ठीक है, ओके। यहाँ से अगर देखोगे तो आपको दिखेगा कि N upon N naught is equal to A upon A naught is equal to E to the power minus lambda T. ठीक है, तो ये कंसेप्ट का अब हमें क्या करना है, यहाँ पर यूज करना है। अब जैसे ही मैंने ये देखूंगी तो मैंने यहाँ पर लिख दिया N upon N naught is equal to A upon A naught to E to the power minus lambda T which is equal to कितना हो जाएगा, ए कितना है नाइन अपॉन फिफ्टीन। तो यहाँ से मेरा E to the power minus lambda T आ गया नाइन अपॉन फिफ्टीन। यहाँ से और मैं अगर करूँ तो मेरा minus lambda T is equal to log nine upon fifteen which is log nine minus log fifteen. ठीक है, इसको सॉल्व कर लो तो ये होता है थ्री का स्क्वायर मतलब टू लॉग थ्री, है ना। तो इसको आप जब सॉल्व करोगे आपको मिलने वाला है minus zero point five one zero eight. ये क्या मिला है आपको, माइनस लैम्डा टी। ये माइनस से ये माइनस हो जाएगा कैंसिल। अब क्या बचेगा आपका लैम्डा टी, तो आप बोलोगे लैम्डा टी मेरा बचा है zero point five one zero eight. यहाँ से मुझे क्या बताना है, इसकी एज बतानी है, मतलब टी बताना है। तो टी इक्वल टू हो जाएगा zero point five one zero eight upon lambda. Okay, अब मैं जानती हूँ क्या, मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में ही बताया था कि हाफ लाइफ के लिए जो मेरा लैम्डा होता है वो होता है zero point six nine three upon T half. T half की वैल्यू तो मुझे यहाँ पर गिवन है, कितनी है फाइव सेवन थ्री जीरो, है ना। तो t equal to जैसे ही आप निकालोगे which is zero point five one zero eight upon zero point six nine three multiply five seven three zero, इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा तो यहाँ से आपकी जो एक अप्रॉक्सीमेट एज है इंडस वैली सिविलाइजेशन की वो कितनी निकल कर आ गई, four twenty, four thousand two hundred twenty three point five years. तो इतनी एज है किसकी, हमारी सबसे पुरानी सिविलाइजेशन, सबसे ज़्यादा civilised civilization, that is Indus valley civilization. ठीक है, तो यहाँ पर बात आ गई समझ में। सिर्फ क्या कंसेप्ट था जो मैंने स्टार्टिंग में एक दो कंसेप्ट लिखे थे और ये जो रिलेशन निकल ये पता था, ये पता है तो आंसर और सॉल्यूशन तो ऐसे हो जाएगा। ठीक है, तो चलो देखते हैं अपना अब नेक्स्ट क्वेश्चन। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर है हमारा क्वेश्चन नंबर 9, जिसमें पूछा गया है obtain the amount of 27 cobalt 60 necessary to provide a radioactive source of 8 millicurie strength. The half life of 27 cobalt 60 is 5.3 years. तो गिवन है आपके पास, तो गिवन में आप लिखोगे आपके पास है strength of radioactive source which is dN upon dt 8 millicurie. अब मिली से अगर आप कन्वर्ट करोगे क्यूरी में तो ये हो जाएगा eight into ten to power minus three curie. और हम सभी जानते हैं कि that is 1 curie is equal to three point seven into ten to power ten decay per second और B Q that is becquerel. अब मैं इसको चाहूँ तो इस फॉर्मेट में लिख लूंगी, तो ये हो जाएगा eight into ten to power minus three multiply three point seven into ten to power ten decay per second. Okay, तो ये हमने लिख लिया है अभी यहाँ तक का स्ट्रेंथ तक की। अब आपके पास क्या गिवन है, टी हाफ दिया है which is 5.3 years. Convert कर लेते हैं किसमें, सेकंड में, तो ये हो जाएगा 5.3 मल्टीप्लाई 365 मल्टीप्लाई 24 मल्टीप्लाई 3600। कैसे हुआ, एक साल में कितने दिन होते हैं 365, एक दिन में कितने घंटे होते हैं 24, कितने सेकंड्स होते हैं 3600, तो ये आपका सेकंड्स में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो आपका ये आएगा 1.67 into ten to power eight seconds. अब यहाँ पर आपसे पूछा है इसका अमाउंट, तो अमाउंट निकालने के पहले जो हमारे पास ये सब चीज़ें गिवन है इनकी क्या वैल्यू है वो देखते हैं, इनका मतलब क्या यूज़ है। That is हम जानते हैं कि जो हमारी डिसइंटीग्रेशन रेट होती है that is equal to D N upon D T is equal to lambda N, ये फॉर्मूला आपने पढ़ा है। यहाँ पर जो ये लैम्डा है which is equal to decay constant, और यहाँ पर ये हाफ लाइफ की बात की है तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा 0.693 which is L N two upon T half. तो यहाँ पर अगर आप ये पुट करोगे तो ये हो जाएगा D N upon D T is equal to 0.693 T half multiply N. But यहाँ पर आपको D N upon D T given है, टी हाफ गिवन है, आपको निकालना क्या है, नंबर ऑफ आइटम्स। ये एन क्या है तो आप बोलोगे नंबर ऑफ आइटम्स। यहाँ से अगर एन निकालोगे तो वो बन जाएगा आपका D N upon D T multiply T half upon 0.693। ठीक है, D N upon D T की वैल्यू आपके पास है तो यहाँ पर रखेंगे eight into ten to the power minus three multiply three point seven into ten to the power ten and T half की वैल्यू कितनी है तो आप बोलोगे 1.67 into ten to the power eight divided by 0.693। आप इसको सॉल्व करोगे तो जो आपके नंबर ऑफ आइटम्स हैं that is N, वो आपका कैलकुलेट होकर आएगा 7.133 into ten to the power 16 items. ठीक है, तो ये आपने नंबर ऑफ आइटम्स कैलकुलेट कर लिए हैं। क्या मैं यहाँ पर आंसर छोड़ दूंगी? नहीं, क्योंकि यहाँ पर मुझसे पूछा गया है 60 कोबाल्ट 27 में, यहाँ पर 1 मोल में है मेरे पास कितने, 60 you, that means N A कितना है, 60 यू. क्या मैं अभी यहाँ पर आंसर छोड़ दूंगी, मुझे ऐसे नंबर ऑफ आइटम्स मिले? काफी गलतियां ना यहीं पर होंगी, बट हमको यहाँ पर नहीं छोड़ना है क्योंकि हमारे पास जो गिवन है वो है 60 कोबाल्ट 27, that means यहाँ पर 1 मोल में आपके पास है 60 ग्राम्स, और आप कह सकते हो N A Avogadro number is equal to 60 grams. ठीक है, तो mass of 7.133 into ten to the power 16 items का कितना हो जाएगा, which is equal to upon N A. N A क्या होता है मेरा Avogadro number, which is 6.023 into ten to the power minus twenty three. आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको मिलने वाला है 7.106 into ten to the power minus six gram. तो यहाँ पर आपने अमाउंट अब कैलकुलेट कर लिया है कि इतने ग्राम्स इसका अमाउंट होने वाला है 27 कोबाल्ट 60 का।
तो यहाँ पर आपको मिस्टेक अवॉइड करनी है कि ये समझना है कि ये आपने कैलकुलेट करे हैं आइटम्स। अब यहाँ पर इतने आइटम्स में इस आइटम का कितना मास होगा ये कैलकुलेट करना बचा था, इसलिए हमने यहाँ पर ये समझा कि इसमें वन मोल में है 60 gram, that means number of Avogadro's numbers में कितने हैं 60 ग्राम, तो इतने आइटम्स में कितने हो जाएंगे। तो उस तरीके से आपने इसको कैलकुलेट करके आपने अमाउंट कैलकुलेट कर लिया, आप कंक्लूड कर दोगे hence the amount of 27 cobalt 60 is 7.106 into ten to the power minus six grams. तो क्वेश्चन को करते हैं लॉक, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। बच्चों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है हमारा क्वेश्चन नंबर 10, जिसमें बोला गया है कि आपको हाफ लाइफ दी गई है थर्टी एट एस आर नाइन्टी की, that means T half आपको गिवन है ट्वेंटी एट ईयर्स एंड आपको कैलकुलेट करना है disintegration rate which is D N upon D T for fifteen M G of this isotope. ठीक है, अब इसको प्रोसीड करने से पहले अगर आप देखो टी हाफ हम जो लेते हैं नॉर्मली सेकंड्स में लेते हैं, बट ये तो हमको ईयर्स में दिया है, तो इसको हम कन्वर्ट किस में करेंगे, सेकंड्स में। तो सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो 28 एक ईयर में कितने डेज होते हैं, तो आप कहोगे 365 मल्टीप्लाई कितने घंटे होते हैं एक दिन में 24, और कितने सेकंड्स होते हैं which is 3600। तो इससे आपका जो आंसर आएगा टी हाफ का इन सेकेंड्स 8.83 into ten to the power eight seconds. तो आपने यहाँ पे टी हाफ को कन्वर्ट कर लिया है सेकेंड्स में। ओके, अब यहाँ पर आप अगर ध्यान से देखो तो यहाँ पर जो आपको आइटम गिवन है which is thirty eight S R ninety, यहाँ पर आपका एटॉमिक मास है नाइन्टी you. इसका मतलब क्या है कि वन मोल में कितने हैं, नाइन्टी ग्राम्स होंगे। तो one mole is equal to ninety grams. अब वन मोल में हमारे होते हैं एवोगैड्रोस नंबर, तो मतलब N A is equal to ninety grams हो जाएगा। आपको किसके लिए कैलकुलेट करना है, फिफ्टीन एम जी के लिए, तो पहले आप वन ग्राम बताएंगे, तो N A number of Avogadro number upon ninety, fifteen M G करोगे तो ये हो जाएगा fifteen into ten to the power minus three gram, gram में कन्वर्ट कर लोगे आप, मल्टीप्लाई एन ए अपॉन नाइन्टी, ये कितने हो जाएंगे, इतने आपके नंबर ऑफ आइटम्स होंगे। ठीक है, तो आप यहाँ पर लिखोगे therefore 15 mg of 38 SR 90 contains Number of items is equal to 15 into 10 to the power minus 3 into Avogadro number क्या होता है 6.023 into 10 to the power minus 23 mole inverse upon 90। आप सॉल्व करोगे ये आपको मिलेगा 1.0038 into ten to the power 20। तो ये आपने क्या निकाले हैं, नंबर ऑफ आइटम्स निकालने हैं। आपको निकालना क्या है, disintegration rate which is equal to D N upon D T का फॉर्मूला होता है lambda N, where lambda is equal to decay constant. अब decay constant for half life आपका होता है log L N two upon T half, where L N two is equal to 0.693 upon T half. ठीक है, और एन क्या होता है, नंबर ऑफ आइटम्स जो आप ऑलरेडी निकाल चुके हो। तो आपकी जो डिसइंटीग्रेशन रेट जब आप लिखोगे सारी वैल्यूज लैम्डा की रखोगे 0.693 on T half multiply N और 0.693 अपॉन टी हाफ की वैल्यू आपने निकाली है सेकंड्स में 8.83 into ten to the power 8 multiply number of items आप निकाल चुके हो 1.0038 into ten to the power 20। Solve करोगे तो ये रिजल्ट आने वाला है 7.878 into ten to the power 10 items per second कर सकते हो, या फिर आप इसको लिख सकते हो B Q which is becquerel, और आप लिख सकते हो डिसइंटीग्रेशन रेट आपने कैलकुलेट कर ली है इस क्वेश्चन में। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का डिमांड क्या था, यही था, इसके अलावा तो कुछ और निकालना नहीं है आपको, बस यूनिट का ध्यान रखना है which is B Q which is a becquerel for disintegration rate की ये यूनिट है। ओके, या फिर आप आइटम्स पर सेकंड में उसको छोड़ सकते हो, depends on you, but better है अगर आप बी क्यू, बी क्यू के फॉर्मेट में लिखो क्योंकि आपकी NCERT में इस में दिया गया है। ठीक है, तो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और उसको देखते हैं। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है हमारा क्वेश्चन नंबर 11 जिसमें बोला गया है obtain approximately the ratio of nuclear radii of the gold isotopes that is 79 197 AU and the silver isotope 47 Ag 107। अगर हम लोगों के पास डायरेक्ट यहाँ पर एक फॉर्मूला होता है न्यूक्लियर रेडियाई का, ठीक है, तो न्यूक्लियर रेडियाई का जो फॉर्मूला होता है that is R is equal to atomic mass का वन बाई थ्री। ठीक है, ये फॉर्मूला आपकी NCERT में भी है। अब अगर यहाँ पर अगर आपने लिखा है 79 AU which is a gold 197, इसका अगर आप लोग मास नंबर देखोगे तो कितना है, तो आप कहोगे ए इक्वल टू आपका है 197।
एंड अगर आपसे पूछा जाए कि आपका जो सिल्वर है 47, 107 में मास नंबर कितना है, तो आप कहोगे दिस इज 107। तो ये है आपका ए ए जी और ये है ए ई यू। अगर आप according to the formula ratio निकालोगे तो रेशियो क्या हो जाएगा, R A U upon R A G is equal to atomic mass of, या एटॉमिक मास कह रही हूँ, mass number of gold that is A A U upon mass number of silver की power one by three, which is equal to one ninety seven upon one zero seven की power one by three. One by three करोगे आप इसका तो आपका आंसर आएगा 1.2256। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया था ratio between the nuclear radii of gold and silver, तो आपने वो निकाल लिया है। यहाँ पर ये भी समझ लिया है कि हमको ये आइसोटोप्स की वैल्यू क्यों दी गई है, ताकि हमको ये पता चल जाए कि मास नंबर क्या है। जैसे ही हमको मास नंबर मिल जाएगा, हमको डायरेक्ट एक फॉर्मूला दिया है न्यूक्लियर रेडियाई का, which is this one in terms of atom, uh, mass number that is. तो रिलेशन है आपका, आ, न्यूक्लियर रेडियाई का which is equal to the mass number का क्यूब रूट। ठीक है, तो इसका मतलब हमने इलेवेंथ क्वेश्चन पूरा सॉल्व कर लिया, हमने रेशियो निकाल लिया 1.2256। तो क्वेश्चन को करते हैं लॉक और चलते हैं अपने ट्वेल्थ क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर है हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है find the Q value and the kinetic energy of the emitted alpha particles in the alpha decay of 22688 radium and B में है 22086 रेडॉन। उसमें आपको मासेस गिवन है। अगर हम पहले बात करें सिर्फ ए पार्ट की, तो आप लिखोगे गिवन में क्या है आपको ए पार्ट में 22688 रेडियम का हमें क्या करना है, अल्फा डिके करना है। अल्फा डिके में क्या होता है, आपके प्रोटॉन्स जो हैं वो reduce by 2, that means ये हो जाएगा 86, 86 is the atomic number of radon and proton, uh, proton आपके रिड्यूस हो गए एंड आपके न्यूट्रॉन कितने रिड्यूस हो जाएंगे, रिड्यूस बाय 4, मतलब यहाँ से आप माइनस करोगे 4 which is 222 plus 2 helium 4 plus Q. ठीक है, यहाँ से अगर आपको क्यू वैल्यू निकालनी है तो क्यू वैल्यू का फॉर्मूला होता है sum of initial mass masses minus sum of final masses C square. ठीक है, अब अगर हम लोग इनिशियल मास की बात करें तो इनिशियली क्या है यहाँ पर, तो आप कहोगे इनिशियली रिएक्टेंट मासेस हैं हमारे mass of 226 radium 88 minus sum of final masses, तो आप इसको लिखोगे मास ऑफ 86 रेडॉन 222 plus mass of 4 helium 2 और यहाँ पर हो जाएगा सी स्क्वायर। ठीक है, बिल्कुल सही, ये आप पूरा ब्रैकेट में लिख लो। अब अगर यहाँ पर अगर हम लोग न्यूक्लियर मास भी कंसीडर करके चलें तो न्यूक्लियर मास के लिए हमें क्या करना पड़ता है, इलेक्ट्रॉन के मास को माइनस करना पड़ता है। तो यहाँ पर अगर आप इलेक्ट्रॉन के मासेस को सब्ट्रैक्ट भी करोगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो भी आपकी इक्वेशन यही रहेगी। कैसे, तो यहाँ पर आपका जो इलेक्ट्रॉन का मास आप माइनस करोगे that is minus eighty eight M E. ठीक है, इस रेडॉन से करोगे तो वो होगा माइनस एट्टी सिक्स एम ई। ठीक है, यहाँ इस हीलियम से करोगे तो होगा माइनस टू एम ई, ये हो जाएगा आपका minus eighty eight M E plus होने के बाद। ठीक है, ये माइनस और ये प्लस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो आपकी इक्वेशन क्या रहेगी, यही रहेगी, इसलिए हम यहाँ पर इस चीज़ को मेंशन नहीं करेंगे। ठीक है, आपको पता चल जाएगा क्यों नहीं कर रहे, मैंने अभी समझा दिया। ठीक, अब यहाँ पर हमारे पास सारे मास गिवन है। देखो रेडियम का कितना मास गिवन है, तो आप कहोगे two twenty six point zero two five four zero minus कितना हो जाएगा, अंदर अंदर होगा two twenty two point zero one seven five zero plus and helium का मास क्या होता है four point zero zero two six zero three C square. ये आपका किस में आएगा, यू में आएगा। ठीक है, इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपको ये मिलने वाला है zero point five five zero point zero zero five two nine seven U multiply C square. अब वन you आपका होता है nine thirty one point five, तो आप लिखोगे zero point zero zero five two nine seven multiply nine thirty one point five M E V upon C square multiply C square हो गया कैंसिल। सॉल्व करोगे ये मिलेगा आपका मल्टीप्लाई करने के बाद four point nine four M E V. तो आपने क्या निकाल ली है, आपने निकाल ली क्यू वैल्यू।
तो आपने एक पोर्शन तो सॉल्व कर लिया है इस ए पार्ट का। अब आपको कैलकुलेट क्या करना है, तो आप कहोगे अब हमारा बचा है काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है that mass number after decay upon mass number before decay multiply Q value. ये किसका फॉर्मूला है? तो आप कहोगे ये फॉर्मूला है हमारा काइनेटिक एनर्जी का। तो यहाँ पर अगर इस केस के लिए काइनेटिक एनर्जी देखोगे तो आफ्टर डिके जो मास नंबर है वो आपका क्या हुआ था, 222। पहले कितना था, 226, और अभी आपका क्यू वैल्यू कितनी आई, 4.94 MeV, यही आई। सॉल्व करो तो ये निकल कर आएगा 4.85 MeV, ठीक है। तो आपकी क्या निकल कर आ गई है, kinetic energy of the alpha particle in the alpha decay. इसका मतलब क्या हुआ, हमने अपना इस क्वेश्चन का अभी सिर्फ ए पार्ट किया है सॉल्व, अभी बी पार्ट करना बचा है। तो चलो देखेंगे इसका बी पार्ट। तो बच्चों अब इसका देखते हैं हम बी पार्ट। बी पार्ट की अगर बात करें तो बी पार्ट में आपको किसका अल्फा डिके करना है, रेडॉन आइटम का करना है, which is 22086 radon. इसमें क्या होगा अल्फा डिके में, तो आप कहोगे प्रोटॉन्स जो हैं वो 2 नंबर से रिड्यूस हो जाएंगे, that is ये हो जाएगा 84, ये हो जाएगा न्यूट्रॉन्स कितने हो जाते हैं माइनस फोर, और ये बच जाएगा आपका polonium plus two H E four plus Q value. आपको क्या कैलकुलेट करना है, पहले आप कैलकुलेट करोगे क्यू वैल्यू, जैसा कि आपने ए पार्ट में किया था sum of initial mass minus sum of final mass. तो इनिशियल मास में आपका क्या है, mass of 220 radon 86 minus sum of final mass में आपका आएगा 84 polonium 216 plus mass of two H E four और ये होगा सी स्क्वायर। अगर मैं यहीं पर ही ये सी स्क्वायर और यहाँ पे जो वैल्यू आएगी मेरी यू में मासेस की, इसको अगर मैं किस में कन्वर्ट कर लूँ तो आप कहोगे इसको मैम आप कन्वर्ट कर सकते हो। अभी जो मेरी ये मास की वैल्यू आएगी वो मेरी आएगी यू में, फिर मुझे उसको कन्वर्ट किस में करना पड़ता है आपको एम ई वी में, ठीक है। तो मैं अगर स्टार्टिंग से ही एम ई वी में कन्वर्ट कर लूँ तो कर सकते हैं। तो पहले मैं यहाँ पर वैल्यूज रखती हूँ, तो ये वैल्यू आपको दी गई है 220.01137।
माइनस पोलोनियम की आपको कितनी दी गई है, तो पोलोनियम वाली आपको गिवन है two one six point zero zero one eight nine, ठीक है। एंड हीलियम का आपका मास होता है four point zero zero two six zero three, ठीक है। अब ये मेरा किसमें आएगा, यू में आएगा, तो कन्वर्ट कैसे करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं nine thirty one, nine thirty one point five M E V upon C square multiply C square, ये कैंसिल हो जाता है, ठीक है। इसको आप सॉल्व करोगे आपको आंसर मिलेगा आपका एम ई वी में कितना मिल रहा है, six point four one M E V. ये आपका क्या निकल कर आ गया इस बी पार्ट के लिए, क्यू वैल्यू निकल कर आ गई है। आपको क्या निकालना है, काइनेटिक एनर्जी। उसका फॉर्मूला क्या पढ़ा था, mass number after decay, mass number before decay. Mass number after decay कितना हो गया है, टू वन सिक्स, अपॉन में कितना आएगा before decay two twenty two, multiply by Q value six point four one. Solve करोगे कितनी आ रही है kinetic energy, six point two nine mega electron volt. तो इसका मतलब हमने अपने इस क्वेश्चन का ए पार्ट और बी पार्ट दोनों सॉल्व कर लिया। यहाँ पर बस हमको ये याद रखना था कि इलेक्ट्रॉन को माइनस करने के बाद भी ये इतना ही रहेगा, हर बार ऐसा नहीं रहेगा। कई बार हो सकता है कि इलेक्ट्रॉन का जब मास हम माइनस करते हैं न्यूक्लियर मास के लिए तो वो आपका सेम ना रहे, ठीक है। तो ज़रूर ज़रूरत क्या है कि आपको ये कंसेप्ट पता हो कि क्यों हमने यहाँ पर इस तरीके से लिख दिया, ठीक है। तो चलो देखते हैं अपन आज का लास्ट क्वेश्चन। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपकी स्क्रीन पर है, जो कि हमारे आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, जिसमें बोला गया है कि एक रेडियो न्यूक्लाइड है eleven carbon decays according to this reaction in that जो इलेवन सिक्स कार्बन डिके हो रहा है eleven five boron plus positron. ये क्या है, पॉजिट्रॉन प्लस न्यूट्रिनो। यहाँ पे टी हाफ आपको दिया है ट्वेंटी पॉइंट थ्री मिनट। क्या इसकी जरूरत पड़ने वाली है, देखते हैं आगे। The maximum energy of the emitted positron is this one zero point nine six zero mega electron volt and यहाँ पर आपको मास वैल्यूज गिवन है, आपको कैलकुलेट करना है क्यू एंड कंपेयर करना है the maximum energy of the positron emitted, ठीक है। तो चलो अगर हम लोग को क्यू वैल्यू निकालनी होती है तो वहां पर बात होती है डेल्टा एम की, that is a mass defect, जहां पर वो आपका होता है सम ऑफ इनिशियल मासेस। कौन सा इनिशियल मास है, तो आप कहोगे मास ऑफ इलेवन सिक्स कार्बन। क्या मैं यहाँ से मास ऑफ इलेक्ट्रॉन को माइनस करूंगी? बिल्कुल करूंगी, क्योंकि हम कंसीडर करते हैं यहाँ पर न्यूक्लियर मास, तो ये मेरा हो जाएगा माइनस सिक्स एम ई, ठीक है। फिर यहाँ पर minus sum of final masses, तो उसमें आ जाएगा मास ऑफ 11 5 बोरॉन, इसमें से भी माइनस होगा आपके minus five mass of electron plus क्या है यहाँ पर ये पॉजिट्रॉन, जो क्या होता है ये एक पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन होता है, सेम सब, सब कुछ सेम रहता है बट यहाँ पर जो उसका चार्ज है वो पॉजिटिव हो जाता है, तो यहाँ पर मास ऑफ इलेक्ट्रॉन एक आ जाएगा, ठीक है। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये कुछ आपका आएगा, that is mass of 11 6 carbon minus mass of 11 5 boron minus two mass of electron. Solve करने के बाद आपका ये क्या आएगा, डेल्टा एम आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर मास ऑफ दिस आपको गिवन है, कितना गिवन है अब, तो आप लिखोगे 11.011434 माइनस बोरॉन का आपको दिया गया है 11.009305 माइनस आपको स्टार्टिंग में जो टेबल दी गई थी, जो आपको फैक्ट्स दिए गए थे, उसमें मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना था, तो आपको जो स्टार्टिंग में टेबल थी उसमें आपको मास ऑफ इलेक्ट्रॉन दिया गया था, या फिर मास ऑफ ये पॉजिट्रॉन कहलाएगा, that is 0.00548। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका जो डेल्टा एम है वो आपका आएगा 0.001033 यू। अब यहाँ पर आपको क्या करना चाहिए, आप इसको कन्वर्ट कर लोगे किसमें, M E V upon C square में, तो ये हो जाएगा 0.001033 मल्टीप्लाई 931.5 अपॉन, अपॉन नहीं है, M E V upon C square. यहाँ से अगर आपको कोई बोले क्यू वैल्यू तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, delta M C square which is 0.001033 multiply 931.5 M E V upon C square multiply C square, cancel out हो गया। ये सॉल्व करके आपका आएगा 0.9617 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। तो अभी आपने क्या कैलकुलेट कर लिया, ये क्यू वैल्यू कैलकुलेट कर ली। अब आपको क्या बोला है कि आपको यहाँ पर कंपेयर करना है maximum energy of the positron emitted. यहाँ पर कुछ लोग सोचेंगे कि मास ऑफ इलेक्ट्रॉन क्यों यहाँ पर कंसीडर किया है, क्योंकि पॉजिट्रॉन और इलेक्ट्रॉन में सिर्फ क्या अंतर है, that was a positive electron, ठीक है। इतनी बात समझ गए आप। तो यहाँ पर अब मैक्सिमम एनर्जी की बात करें तो यहाँ पर आप देखोगे कि जब ये एमिट होकर बोरॉन और पॉजिट्रॉन आ रहा है तो जो ये बोरॉन का मास है as compare to positron and neutron बहुत ज़्यादा रहेगा, तो इसकी जो काइनेटिक एनर्जी है Q क्या होगा आपका? Kinetic energy of boron plus kinetic energy of positron plus आपका एनर्जी ऑफ न्यूट्रिनो। ठीक है, ये क्या हो जाएगा आपका? नेग्लिजिबल जीरो हो जाएगा, अप्रोक्सीमेटली जीरो हो जाएगा। एंड यहाँ पर जब आपको क्या चाहिए, पॉजिट्रॉन की मैक्सिमम एनर्जी चाहिए होगी, तो आपको इस न्यूट्रिनो की मिनिमम एनर्जी करनी पड़ेगी, तभी आपको पॉजिट्रॉन की मैक्सिमम एनर्जी मिलेगी। ठीक है, तो यहाँ पर ये कितनी आ गई मैक्सिमम एनर्जी ऑफ पॉजिट्रॉन, वो आपकी हो गई है equal to the Q value which is 0.9617 mega electron volt. इसका मतलब आप क्या कंक्लूड कर दोगे लास्ट में, that is hence the maximum energy of the positron emitted is equal to the Q value. Okay, तो यहाँ पर हमारा आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया है। हम मिलेंगे फिर से अगली क्लास में जहां पर हम डिस्कस करेंगे इसके आने वाले नेक्स्ट क्वेश्चंस। तो बच्चों आई होप आज हमने जितने भी क्वेश्चन सॉल्व किए हैं न्यूक्लियाई चैप्टर के आपको आ गए होंगे समझ में। जैसा कि आप जानते ही हो LearnoHub फ्री है पर बेस्ट, और यहाँ पर आपको मिलता है physics, chemistry, biology, maths absolutely for free at LearnoHub.com. Thank you.